जय भीम, मैं किशोर और चार नवंबर को मेरे साथ जो रोडवेज के जो ड्राइवर थे, कंडक्टर थे, पिथौरागढ़ ज़िले में बस स्टेशन के सामने मेरे साथ मारपीट हुई है। उसके बाद जब मैंने इस पर कार्रवाई की, कोतवाली थाने में मैंने इस पर रिपोर्ट की और कंप्लेन की, तो उसमें मारपीट की धाराएँ लगी हैं। और उसके बाद रोडवेज के जो कर्मचारी हैं, रोडवेज के कर्मचारियों ने मेरे खिलाफ चार पांच धाराओं में, जैसे सरकारी काम में बाधा, तोड़फोड़ करना, मारपीट, एक पूरा वो फर्जी मामला, एक पूरी फर्जी कहानी बनाकर मुझ में चार पांच धाराएं लगा रखी हैं, जो सरासर एक झूठ है उसमें। और अभी यहाँ पर क्या हो रहा है कि देखिए, मेरा बस ये था कि जो रोडवेज की जो खामियां दिखाना, कमियां दिखाना, और क्योंकि मैं एक पत्रकार हूँ और जो वंचित समाज है, जो दलित है, जो पिछड़े हैं, वो उनके मुद्दे उठाता हूँ मैं। और इसलिए मैं काफ़ी टाइम से रोडवेज के कर्मचारियों के के नज़रों में था मैं। उन्होंने दो तीन बार मुझसे मुझे धमकियां भी दी थी और मुझसे कहा भी था कि आप हमारे विभाग के पीछे पड़ गए हैं। और इस इसलिए उन्होंने मौका देकर चार तारीख को रोडवेज के, के जो कुछ कर्मचारी थे, जिसमें एक दीपक सिंह खड़ाया था और उनके कुछ साथी थे, और पाँच छः लोगों ने मेरे साथ मिलकर मारपीट की थी। और इसमें अभी ये हो रहा है कि लगातार एक तो वो लोग मेरे साथ मारपीट की उन लोगों ने, और दूसरी दूसरी तरफ मेरे खिलाफ ही मतलब एक फर्जी कहानी बनाकर एफ आई आर दर्ज कर दी है। और अब आने वाले समय में देखिए, अब ये देख सकते हैं कि उत्तराखंड में काम कैसे हो रहा है। वो अगर आज हम समय रहते अगर बोले ना कि इसके लिए, क्योंकि अगर जब एक पत्रकार को एक जो समाज का एक, एक ये समझ ये समझे कि समाज की जो आवाज़ उठाता है वो आपके हकों की बात करता है, अगर एक पत्रकार के साथ अगर ऐसा हो रहा है तो क्या एक आम आदमी उत्तराखंड में सुरक्षित है? कानून लोगों की सुरक्षा के लिए होता है, लेकिन अभी कानून का दुरुपयोग किया जा रहा है यहाँ पर, और जिससे मुझे फंसाया जा रहा है इसमें। तो मैं आप सभी से निवेदन करना चाहता हूँ कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और इसमें आप आवाज़ उठाइए, क्योंकि अगर आज अगर आप पत्रकार के लिए अगर खड़े नहीं हो सकते, जो आपको हर समय आपके मुद्दों को, आपकी आवाज़ को उठाता है, तो आने वाले समय में अगर सभी पत्रकारों को ऐसे डराया जाएगा, धमकाया जाएगा, उनको कानूनी तरीके से अगर एक फर्जी एक केस बनाकर अगर फंसाया जाएगा, तो आप, आपकी आवाज़ रखने वाला कोई नहीं है। तो मैं अभी ज़्यादा बातें नहीं करूँगा। यदि आप लोग चाहते हैं कि भाई आने वाले समय में मैं ऐसे काम करते रहूँ समाज के लिए और वंचित तबके की लोगों की आवाज़ उठाते रहूँ, तो आप मेरा साथ दीजिए। और मैं MEDIA के माध्यम से जो वंचित है, दलित है, उनके मुद्दे मुद्दों को उठाता है। और जिस बार जिस कारण लगातार क्या होता है कि मैं अधिकारियों के नज़रों में और तमाम तरह के अन्य जो माफिया हैं, गुंडे हैं, उन लोगों के नज़रों में भी रहता हूँ मैं। और ऐसा ही एक मामला सामने मेरे साथ हुआ है कि इसी महीने नवंबर में चार नवंबर को मेरे साथ जानलेवा हमला किया है और वो किया है रोडवेज के कर्मचारियों ने। रोडवेज के कर्मचारियों में एक दीपक सिंह खड़ा था और उसके कुछ साथी थे, पाँच छः लोगों ने मिलकर मेरे मेरे साथ जानलेवा हमला किया है। और उसके बाद जब मैंने कोतवाली थाने में मैंने इसकी शिकायत की तो मेरी मात्र एनसीआर कटी और सिस्टम हमारा लोगों का कितना साथ देता है आप सभी लोगों से छिपा तो है नहीं। और दूसरे दिन क्या हुआ कि दूसरे दिन जो रोडवेज के कर्मचारी थे उन लोगों ने मेरे खिलाफ एक क्रॉस एफआईआर की है और पूरी झूठी कहानी बनाकर चार पांच धाराओं में मेरे खिलाफ एक फर्जी केस बना दिया है। और जिस कारण साथियों मुझे अब इस केस को लड़ना है और केस लीगल सिस्टम से होता है, कोर्ट में जाकर लड़ना होगा मुझे और उसके लिए साथियों को मुझे वकील करना होगा। और जानते हैं कि कोई भी वकील बिना उसको एक ठीक ठाक बिना एक मोटी फीस दिए वो करता नहीं है। और हम जिस समाज की आवाज़ उठाते हैं और जिस समाज के लिए हम काम करते हैं उस समाज के बारे में आप जानते हैं कि कि यहाँ पर हो ये रहा है कि हमें इस काम के लिए कहीं से कोई तनख्वाह नहीं मिलती है। हम केवल जो हमारे समाज के कुछ लोग हैं वही लोग हमारी जो मदद करते हैं, हम उसी से हम काम चलाते हैं। इसलिए आ, मेरी आर्थिक स्थिति भी साथियों उतनी ठीक नहीं है। यदि साथियों आप लोग चाहते हैं मैं आने वाले समय में आ, मैं समाज के मुद्दों को उठाऊं और जो वंचित हैं दलितों के मुद्दे उठाऊं और उनके हकों के लिए लड़ें, तो आप लोग साथियों हमारी मदद कीजिए। साथियों जो भी साथी हमारी मदद करना चाहते हैं और मेरा जो अकाउंट नंबर है मैं आपको बताता हूँ। मैं आ, सर अकाउंट नंबर है double three one two five three six four one six seven. साथियों मैं एक बार दोबारा और दोहरा देता हूँ, double three one two five three six four one six seven. और I F C code है S B I N triple zero two double five four. और यदि साथियों अगर आपको इससे संबंधित मेरे इस केस के से संबंधित ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर इस प्रकार है nine four one zero one two six double three four. और दूसरा मोबाइल नंबर है seven nine double zero four zero seven eight five two. साथियों ये एक लंबी लड़ाई है और बहुत ही कठिन लड़ाई है। आज देख रहे हैं कि हमारे समाज में जो वंचित तबके की आवाज़ रखने वाले कितने लोग हैं, तो ये ये साथियों हमारी आवाज़ को दबाना चाहते हैं। और अगर यदि साथियों आप लोग चाहते हैं कि भाई हम इनको जवाब दें और ये आने वाले समय में हमारे समाज के किसी भी अनुसूचित जाति के पत्रकार के साथ ऐसे फंसाने की हिम्मत ना करें, तो उसके लिए हमें जवाब देना पड़ेगा। और ये जवाब है हम हम कोर्ट के माध्यम से दे सकते हैं और कोर्ट के माध्यम से हमें वो लड़ाई लड़नी पड़ेगी जिसमें मुझे आप सभी का साथ चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।